सो गाइस यहाँ पे हमारा क्या हो चुका है, एमुलेटर रन हो चुका है एंड यहाँ पे देख लेते हैं कि हमारा टास्क जो अपडेट हो रहा है या नहीं, राइट। तो यहाँ पे जैसे हमारा ऑलरेडी यहाँ पे डिलीवरी के नाम से एक टास्क बनाया था मैंने, राइट। तो इसे अब मैं कर देता हूँ कि डिलीवरी कंप्लीटेड, राइट। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा टेक्स्ट अपडेट हो रहा है एंड यहाँ पे जैसे मीडियम था तो इसको अब मैं क्या कर दूंगा, लोअर प्रायोरिटी सेट कर देंगे एंड यहाँ पे क्या है, अपडेट। तो यहाँ पे क्या हो चुका है गाइस, डिलीवरी कंप्लीट। तो एंड प्रायोरिटी भी क्या हो गई, चेंज हो गई। तो इससे क्या हो गया गाइस, हमारा जो डिलीवरी ऑपरे जो हमारा अपडेट ऑपरेशंस थे वो सक्सेसफुली क्या हो गए, पूरे हो गए हैं। आप किस पे चलते हैं गाइस, नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं, कौन सी एक और अब, क्योंकि यहाँ तक का तो पार्ट गाइस हमारा सक्सेसफुली हो गया है। कौन कौन सा क्वेरी का, इंसर्ट का, अपडेशन का, डिलीशन का, ये सारे तो हमारे मेथड पूरे हो चुके हैं। बट इसमें अभी एक गड़बड़ की बहुत मेजर बात है जिसकी वजह से गाइस जो हमारे ऐप की एफिशिएंसी है वो बहुत डिक्रीज हो रही है, मतलब मेमोरी हमारी बहुत वेस्ट हो रही है। कहाँ, वो डिस्कस कर लेते हैं। अगर आप यहाँ पे मेन एक्टिविटी खोलोगे गाइस तो अगर आपको याद हो हमने यहाँ पे ऑन रिज्यूम में एक ये रिट्रीव टास्क के नाम से क्या बनाया था, एक मेथड क्रिएट करा था, राइट। अब गाइस यहाँ पे इस चीज़ का आप ध्यान रखना है, ये जो रिट्रीव टास्क का हमने मेथड क्रिएट करा है ये क्या कर रहा है कि जितनी बार हमारा ऑन रिज्यूम चलेगी एक्टिविटी लाइफ साइकिल, उतनी बार ये डेटा रिक्वेस्ट करेगा, टास्क को रिट्रीव करेगा। मतलब टास्क को रिसीव करना मतलब एक तरीके से दोबारा से ये ये चेक करेगा, ये क्या है, ऑब्जर्व कर रहा है इस टास्क को, ओके। क्योंकि ये किस लिए था, हमारे जो यूआई था उसको पॉपुलेट करने के लिए मेथड था। अब गाइस यहाँ पे कमी की बात ये हो गई है, जितनी बार हमारा ऑन रिज्यूम होगा, क्योंकि इसे क्या करना है, बाबा चेक करना है कि क्या हमारे उसमें कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो गई, मतलब प्रॉब्लम इन द सेंस कोई डेटा अपडेट तो नहीं हुआ है, क्योंकि जितने इसे बार बार चेक करना पड़ रहा है। अब बाबा चेक कैसे कर रहा है, ऑन रिज्यूम पे। और ऑन रिज्यूम गाइस हमारे लिए एक अच्छी बात नहीं है कि ऑन रिज्यूम पे बाबा डेटा चेक कर रहा है, क्योंकि ज़रूरी नहीं है आप जितनी बार ऐप मिनिमाइज करो दोबारा खोलो तो डेटा कोई चेंज होगा, राइट। तो मुझे चाहिए कि कोई ऐसा तरीका जिससे हमारा ये भी चेक हो जाए, और ये चीज़ कैसे समझोगे आप कि कितनी बार चेक हो रहा है या कैसे, मतलब वेस्टफुली क्यों चेक हो रहा है। तो उसके लिए गाइस यहाँ पे क्या करते हैं, एक लॉग फाइल लगा के चेक करवाते हैं कि कैसे चेक हो रहा है और बेसिकली वर्क कैसे कर रहा है। तो यहाँ पे रिट्रीव टास्क में यहाँ पे क्या कर लेते हैं, एक मैं लॉग फाइल दे देता हूँ और एक बार रन करवा के देख लेते हैं ताकि हमें थोड़ा सा आइडिया हो जाए कि बेसिकली हो क्या रहा है। तो गाइस एक यहाँ पे लॉग फाइल ले लेते हैं, यहाँ रन में ले लेते हैं, ओके, कि जैसे ये एग्जीक्यूट होगा उसके बाद मुझे चाहिए, राइट। तो यहाँ पे मैंने ले लिए एक लॉग फाइल, ये सिर्फ इसलिए दिखा रहा हूँ गाइस ताकि एक आप लोगों को आइडिया हो सके बेसिकली मैं कहना क्या चाह रहा हूँ कि यहाँ पे वेस्टफुल क्या गलती क्या हो रही है। यहाँ पे ये अभी देख रहे हैं, तो यहाँ पे क्या दिखा देते हैं, सबसे पहले टैग ले लेते हैं अपना, यहाँ पे आ गया गाइस अपना टैग एंड क्या दे देते हैं, मैसेज दे देते हैं। क्या मैसेज दे देते हैं, actively retrieving data from data बेस। यहाँ पे हमारी लॉग की फाइल गाइस इंपोर्ट नहीं हुई है, इसे इंपोर्ट कर लेते हैं एंड uh, ये हो गया हमारा, ठीक है। तो गाइस यहाँ पे क्या हो गई, मेरी एक लॉग फाइल क्रिएट हो चुकी है एंड अब क्या करके देखें, रन करवा के देख लेते हैं, ताकि ये किस लिए कर रहा हूँ गाइस, ताकि आपको समझ में आ सके कि प्रॉब्लम कहाँ हो रही है। ओके, मैं आपसे कह तो रहा हूँ कि गाइस यहाँ प्रॉब्लम हो रही है, लेकिन आपके अभी समझ में नहीं आया होगा, तो वो ताकि ज़्यादा क्लियरली समझ में आए उसके लिए करवा के देखते हैं रन। सो गाइस यहाँ पे हमारा क्या हो चुका है, एमुलेटर रन हो चुका है एंड अब क्या देख लेते हैं, यहाँ पे अपना लॉग कैट खोल लेते हैं एंड क्योंकि मुझे कौन सी वाली चाहिए, एक स्पेसिफिक वो चाहिए कि रिट्रीविंग वाली चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे आप सर्च कर सकते हो लॉग वाली फाइल्स अपनी, तो यहाँ पे हम देख लेते हैं रिट्रीविंग फ्रॉम डेटाबेस, अपनी लॉग वाली फाइल्स हैं सिर्फ वो दिखेंगी। तो फिलहाल जो हुई हुई है ऑलरेडी वो बंद कर देता हूँ मैं। एंड गाइज मैं आपको बताना क्या चाहता था कि जैसे हमारा ये ऐप है, राइट, अब अगर मैं किसी और एक्टिविटी में जाऊँ, जैसे एड टास्क एक्टिविटी में गया मैं, राइट, तो जब यहाँ पे दोबारा मैं आया ऑन रिज्यूम हुआ, तो आप देख सकते हो मेरी एक लॉग फाइल क्रिएट हो गई है। कौन सी वाली, जो मैंने यहाँ पे लॉग टैग यहाँ पे क्रिएट करा था, right, activity retrieving data from database. तो यहाँ पे एक लॉग टैग यहाँ पे क्रिएट हो गया। अब मैंने ऐप मिनिमाइज करा, दोबारा से अगर ऐप खोला तो आप देख सकते हो फिर ये क्रिएट हो गया, राइट। मैंने इसकी डिटेल देखी, फिर पीछे आया, फिर तो जितनी बार हम ऑन रिज्यूम हमारा क्या हो रहा है, यूज हो रहा है गाइस, उतनी बार हमारी क्या हो रही है, ये रिट्रीव जो मेथड है, राइट, ये उतनी बार रन कर रहा है। और ये चीज़ अच्छी नहीं है गाइस कोई भी, क्योंकि हमारा डेटा हर पोजीशन में तो अपडेट नहीं हो रहा। मुझे क्या चाहिए, मुझे ये नहीं चाहिए कि वो बार बार चेक करे, मुझे चाहिए कि जब अपडेट हो तब। जैसे हम अभी तक क्या यूज़ करते थे, लिसनर यूज़ करते थे, राइट, कि लिसनर क्या करता था, जब उस वाले पार्ट में चेंज होता है तभी नोटिफाई करता है हमें, पहले से पहले हर वक्त नहीं करता रहता, जब होता है तब करता है। तो इसमें भी हमें वही फंक्शनैलिटी इंप्लीमेंट करनी है गाइस, और वो किसकी हेल्प से करेंगे, हम लाइव डेटा की हेल्प से। तो क्या है गाइस, देखिए कंपोनेंट है किसका, हमारे आर्किटेक्चर का, एंड्रॉयड आर्किटेक्चर का, कौन सा जो रूम का हम यूज करते हैं, कौन सा live data. And live data basically क्या करता है कि हमारा एक तरीके से ऑब्जर्व करता है डेटा कि अगर उसमें कोई चेंजेस होते हैं तो बेसिकली गाइस हमें क्या कर देगा, नोटिफाई कर देगा। हमें बार बार चेक करवाने की ज़रूरत नहीं है अपने यूआई में कि डेटा अपडेट तो नहीं हो रहा, देखो मेथड के थ्रू देखो, ये तरीका है। बट ये कि मैंने आपको क्या बताया था कि टेम्पोरेरी तरीका है, ओके। ये सिर्फ हम क्या कर रहे थे, एक लॉजिक इंप्लीमेंट करके देख रहे थे कि कैसे वर्क करेगा। अब किसकी तरफ चल रहे हैं गाइस, थोड़े से मोर स्पेसिफिक पार्ट की तरफ चल रहे हैं कि कैसे वर्क करता है एंड कैसे हम एक स्पेसिफिक टास्क को पूरा करेंगे। तो अब क्या समझ लेते हैं, पहले समझ लेते हैं लाइव डेटा होता क्या है एंड कैसे वर्क करता है, उसके बाद इसकी वर्किंग पे चलेंगे गाइस। तो बेसिकली गाइस हमारा जो लाइव डेटा होता है, होता क्या है, लाइव डेटा हमारा बेसिकली गाइस एक आप ये सोच लो हमारे डेटाबेस और यूआई के बीच में होता है, ओके, मतलब दोनों के बीच में हम सेट करते हैं इसे। एंड क्योंकि अब से गाइस क्या करेंगे, हम लाइव डेटा यूज करेंगे। किसके लिए, अभी तक हम क्या कर रहे थे guys, simple retrieve task method use कर रहे थे, क्या करने के लिए, अपने यूआई को अपडेट रखने के लिए, मतलब कि कोई भी अगर चेंजेस हो हमारे यूआई में, हमारा रिट्रीव टास्क जो मेथड था, राइट, वो वर्क कर रहा था एंड वो अपडेट रख रहा था हमारे किसको, यूआई को। अब लेकिन मुझे क्या चाहिए, मुझे चाहिए वो बाबा रिक्वेस्ट ना करे, एक ऑब्जर्वर सेट करवा दूं जो बेसिकली क्या करे, सिंपल जब चेंज हो तभी चेक करके तभी अपडेट करे, ठीक है। तो ये काम कौन सा करता है, हमारा live data and live data guys हमारे डेटाबेस और यूआई के बीच में रहता है। तो बेसिकली गाइज ये वर्क कैसे करता है, ये बीच में तो आ गया, लेकिन ये वर्क कैसे करता है ये देख लेते हैं। तो बेसिकली गाइज जो हमारा लाइव डेटा होता है वो क्या करता है, जो हमारा डेटाबेस होता है उसको मॉनिटर करता है लाइव। एंड मॉनिटर कैसे करता है, एक हमारे पास क्या होता है, ऑब्जर्वर क्लास होती है जो बेसिकली क्या होल्ड करती है हमारा क्या डेटाबेस। तो डेटाबेस के जो डेटा ऑब्जेक्ट्स होते हैं, तो सॉरी डेटाबेस डायरेक्टली होल्ड नहीं करती है, डेटाबेस के जो ऑब्जेक्ट्स होते हैं, observer is a class that holds objects, data objects, okay. तो बेसिकली गाइज हमारी जो ऑब्जर्वर क्लास होती है ये क्या करती है, लाइव डेटा, ये ऑब्जर्व क्या होता है, एक हमारे पास बटन होता है जो बेसिकली क्या कर रहा है, अगर आप यहाँ देखो यूआई से अटैच है, राइट, यूआई से इसने लाइव डेटा पे फेच करा, लाइव डेटा ने किसको करा, डेटाबेस पे मॉनिटर कर रहा है। अब जैसे ही हमारे डेटाबेस में कोई चेंजेस होंगे ये इसे रिप्लाई बैक देगा और लाइव डेटा नोटिफाई कर देगा किसको, हमारे यूआई को। अब गाइस इसमें हमारे पास अलग अलग तरीके के क्या होते हैं, ऑब्जर्वर होते हैं, पैटर्न्स होते हैं। उसमें हमारे पास observer A, observer B, observer C होता है। आप इसको एक तरीके से ये सोच लो, एक तरीके से गाइस अलग अलग चेक पॉइंट्स होते हैं, अलग अलग हमारे पास टास्क हैं, क्योंकि ऐसा नहीं है कि हमारे पास खाली जो ऑब्जर्वर क्लास होती है, ज़रूरी नहीं है सिर्फ हमारे पास एक ही ऑब्जर्वर हो, हो सकता है हमारे पास मल्टीपल ऑब्जर्वर हो एंड हमें मल्टीपल सब्जेक्ट्स उसके थ्रू क्या करना है, एक्सेस करना है। अब गाइस जब मैं कह रहा हूँ सब्जेक्ट, तो सब्जेक्ट बेसिकली कौन सा होता है, हमारा लाइव डेटा ऑब्जेक्ट जो होता है। क्योंकि गाइस इसमें हमेशा हमें क्या करना है, अभी जो सब्जेक्ट चेंज है ये वो है जो हमारा चेंज हो रहा है, लाइव सब्जेक्ट है, ओके। एंड बेसिकली ये क्या करता है, नोटिफाई करता है किसको, हमारे ऑब्जर्वर को। और बेसिकली गाइस यहाँ पे हो क्या रहा है, बेसिकली गाइस यहाँ पे हम जो हमारी डेटा सेट वैल्यू होती है, डेटा वैल्यू सेट होता है, हम वो नोटिफाई करते हैं। तो बेसिकली गाइस ये क्या हो गया, हमारा एक व्यू मॉडल हो गया जिसके थ्रू हमने क्या life cycle, life cycle and view model हो गया, जो हम किस पे सेट करेंगे, अपने ऑब्जर्वर के थ्रू सेट करेंगे। अब गाइस जो लाइव डेटा होता है इसकी और भी ज़्यादा फंक्शनैलिटी होती है, और भी कई सारे इसके वो होते हैं जो जिसमें हम इसे यूज़ करेंगे। बट फिलहाल क्योंकि अभी सिर्फ हम स्टार्टिंग का एक बहुत बेसिक कॉन्सेप्ट इसका समझ रहे हैं, जो क्या है कि हमारा नोटिफाई करना क्या हमारे डेटा चेंज को। इसके बारे में गाइस डिटेल में बात करेंगे एंड बहुत अच्छे से इसको डिस्कस करेंगे कि क्या क्या यूज़ होगा, कैसे यूज़ होगा। एंड एक चीज़ और गाइस, क्योंकि ये चीज़ आपको थोड़ा सा ये सोचने में हमेशा हेल्प करेगी, ये चीज़ बाद में डिस्कस करेंगे डिटेल में, लेकिन मैं फ़िलहाल आपको एक पॉइंट बता देता हूँ ताकि आप लोग थोड़ा सोचो, क्योंकि जब हम आएंगे उस कोड पे तो डिटेल में बताता हूँ कि बेसिकली लाइव डेटा हम किस किस उसमें अप्लाई करेंगे, क्यों, मतलब किस किस उसमें अप्लाई, मतलब इंसर्शन में, क्वेरी में, अपडेशन में। तो गाइस इस चीज़ को आपको थोड़ा सोचना है कि किस चीज़ में हमें इम्प्लीमेंट करना है। एंड जब आएंगे गाइज ऑब्वियसली मैं आपको बहुत डिटेल में बताऊंगा कि किस में हमें इम्प्लीमेंट करना है एंड क्यों इम्प्लीमेंट करा है। स्टेप बाय स्टेप गाइज इसका हम करेंगे इम्प्लीमेंटेशन। फिलहाल के लिए मैंने बस इसलिए बताया ताकि गाइज आपको एक थोड़ा सा आइडिया खुद से माइंड में होना चाहिए कि हम इसे कहाँ, जो हमारा लाइव डेटा है उसकी रिक्वायरमेंट हमारी कहाँ पे है, किस पॉइंट ऑफ टाइम पे, जो हमारे ऐप में किस ऑफ पॉइंट ऑफ टाइम में और कहाँ ज़रूरत है। ओके, तो गाइज अब किस पे चलते हैं, अपने एंड्रॉयड स्टूडियो पे चलते हैं एंड देख लेते हैं कैसे वर्किंग होगी।